नमस्ते, मेरा नाम है हर्षिता और आप देख रहे हैं The Lallantop. Sourav Ganguly, पूर्व कप्तान और मौजूदा B C C I chief. Ganguly हर मामले में वनडे क्रिकेट के महानतम बल्लेबाजों में से एक हैं। वनडे में ओपनिंग के तमाम रिकॉर्ड्स अपने नाम करने वाले गांगुली अड़तालीस साल के हो गए हैं। न सिर्फ बैटिंग बल्कि गांगुली की लीडरशिप क्वालिटी की भी खूब तारीफ की जाती है। Team India को जीत की आदत गांगुली ने ही डलवाई है। मैच फिक्सिंग के भंवर से निकालकर Team India को जीत की राह पर डालने वाले Dada के अंडर भारत ने तमाम मैच जीते। इन जीतों के पीछे काफी हद तक Dada की डिसीजन मेकिंग जिम्मेदार थी। Dada के फैसलों ने इंडियन क्रिकेटर्स पर भी काफी प्रभाव डाला। आज हम बात करने वाले हैं Dada के ऐसे बड़े फैसलों पर। पहला फैसला, सहवाग से ओपन कराना। मुझे अच्छी तरह याद है जब सहवाग को मैंने पहली बार देखा था, सहवाग बॉलिंग कर रहे थे। बॉलिंग क्या कर रहे थे, बेदर्दी से पीटे जा रहे थे। यह अलग है कि टेस्ट डेब्यू में सहवाग ने सेंचुरी मारी और मुझे लगा बंदे में कुछ तो है, लेकिन जिस सहवाग को आज की दुनिया जानती है वो अभी भी दूर था। कुछ ही वक्त बाद पता चला कि Dada को सहवाग में वो आग दिख चुकी थी जो पहले किसी ने नहीं देखी थी। उन्होंने सहवाग को ओपन करने के लिए कहा। इस बारे में सहवाग ने हाल ही में कहा था, Dada ने मुझे ओपनिंग करने को कहा, मेरे टाल मटोल करने पर बोले ओपनिंग स्लॉट खाली है, भर दोगे तो टीम में तुम्हारी जगह पक्की रहेगी, लेकिन अगर तुम्हें मिडिल ऑर्डर में ही खेलना है तो इंतजार करो, मैं तुम्हें ओपनर के रूप में तीन चार पारियां देना चाहता हूं। अगर फेल हुए तो भी बाहर करने से पहले मिडिल ऑर्डर में एक मौका जरूर दूंगा। बस इसके बाद सहवाग ने ओपनिंग शुरू कर दी और आज रिकॉर्ड बुक्स देख लीजिए। टेस्ट में लगभग पचास की एवरेज, दो दो ट्रिपल सेंचुरी। सहवाग ने ओपनर के रूप में वो सारे धमाके किए जो तमाम प्लेयर्स सिर्फ सोच ही पाते हैं। अब बारी आती है Rahul Dravid के डबल रोल की। महेंद्र सिंह Dhoni से पहले Indian Cricket Team की विकेट कीपिंग हर कप्तान और सेलेक्टर के लिए सरदर्दी होती थी। तमाम ऑप्शन ट्राई किए लेकिन मामला जम नहीं रहा था। दौर एडम गिलक्रिस्ट और मार्क बाउचर का था और हमारे विकेट कीपर अभी भी ट्रेडिशनल ही थे। मतलब विकेट के पीछे तो अच्छे लेकिन विकेट के आगे फिसड्डी। पार्थिव पटेल को छोड़ बाकी सारे विकेट कीपर कभी भी बल्ले से भरोसा नहीं दिला पाए। टेस्ट में तो टीम फिर भी किसी तरह काम चला लेती थी लेकिन वनडे में मामला फंस ही जाता था। ऐसे में Dada ने Rahul Dravid से विकेट कीपिंग करने को कहा। द्रविड़ मान गए और Dada को मिल गया एक एक्स्ट्रा बल्लेबाज उतारने का मौका। महेंद्र सिंह Dhoni से पहले लिमिटेड ओवर्स में द्रविड़ ही Team India के परमानेंट विकेट कीपर होते थे। उन्होंने लंबे वक्त तक इस जिम्मेदारी को भी निभाया। अब महेंद्र सिंह Dhoni का धमाका। साल दो हज़ार चार में डोमेस्टिक सर्किट में एक नाम तेजी से उभर रहा था, महेंद्र सिंह Dhoni उर्फ माही। Dhoni लगातार धमाके कर रहे थे लेकिन India कैप अभी भी दूर थी। अंडर नाइनटीन के वक्त से ही Dhoni लगातार दावेदारी पेश कर रहे थे लेकिन सफलता नहीं मिल पा रही थी। ऐसे में दिसंबर दो हज़ार चार में गांगुली ने रिस्क लिया। उन्होंने India ए के साथ केन्या से लौटे Dhoni को Team India में शामिल करने का फैसला किया।
बल्लेबाज के रूप में Dhoni की शुरुआत अच्छी नहीं रही, वे लगातार फेल हुए। सबको लगा कि Dhoni इंटरनेशनल लेवल के प्रेशर को संभाल नहीं पा रहे हैं, लेकिन Dada को यकीन था, तभी तो उन्होंने दो हज़ार पाँच में पाकिस्तान के खिलाफ विजाग वनडे में Dhoni को तीसरे नंबर पर भेजा। Dhoni ने उस मैच के बाद क्रिकेट के महानतम विकेटकीपर बल्लेबाज के रूप में मशहूर हुए। अब बारी आई टर्बनेटर Harbhajan Singh पर भरोसे की। साल दो हज़ार एक की Border-Gavaskar Trophy के लिए टीम सिलेक्शन चालू था। कप्तान थे Dada. सिलेक्शन मीटिंग में Dada सेलेक्टर्स से भिड़ गए। वे Harbhajan Singh नाम के एक युवा ऑफ स्पिनर को टीम में लाना चाहते थे, लेकिन सेलेक्टर्स इसके खिलाफ थे। हरभजन के एक्शन की शिकायत हो चुकी थी। सेलेक्टर्स उनके डोमेस्टिक रिकॉर्ड से भी प्रभावित नहीं थे, लेकिन Dada को इससे क्या ही लेना देना। Dada का तो सूत्र वाक्य ही यही था, क्रिकेट कैप्टन का गेम है, बाकी सब पीछे रहे। उन्होंने ताल ठोक दी, जब तक हरभजन टीम में नहीं आएगा मैं इस कमरे से बाहर नहीं जाऊंगा। सेलेक्टर्स झुके और हरभजन टीम में आए। आगे की कहानी तो परिकथा जैसी ही है। कोलकाता टेस्ट में हैट्रिक लेकर भज्जी ने भारत को सीरीज में वापसी कराई और फिर बरसों तक Team India के लिए खेलते रहे। टेस्ट में चार सौ से ज्यादा विकेट ले डाले। गांगुली से पहले भारत ने कई कप्तान देखे, कमाल के लोग, गजब की पर्सनैलिटी, लेकिन गांगुली के अंदर जो जोश था उसका लेवल ही अलग था। उनसे पहले के कप्तान विदेश में सिर्फ ड्रॉ के लिए खेलते थे, लेकिन Dada ने कप्तान बनते ही फैसला किया कि अब टीम जीत के लिए खेलेगी। उन्होंने टीम को जीतने के लिए खेलना सिखाया। टॉस के लिए स्टीव वॉ को इंतजार कराना अब छोटी बात लगती होगी, लेकिन उस दौर में Australia का जो रुतबा था उसमें ये बड़ी बात थी। माइंड गेम के लिए मशहूर कंगारुओं को Dada ने बेहतरीन तरीके से डील किया था। वे गांगुली ही थे जिन्होंने भारत को जीत के रास्ते पर डाला। आगे चलकर Dhoni ने उस रास्ते को हाईवे बनाया और अब कोहली की टीम उस रास्ते पर सरपट भाग रही है। क्रिकेट की पिच के ऐसे कई किस्से हैं जब Dada ने आंख में आंख डालकर विदेशी कप्तानों को बता दिया, ये नया India है। आपके लिए एक किस्सा लिखा था हमारे साथी सूरज ने। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखते रहिए The Lallantop.